Welcome to my channel Foodship. आज की रेसिपी है बेसन की सब्जी। इसे आप बेसन के चीला का भी सब्जी कह सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए बनाते हैं इसे। इसे बनाने के लिए सबसे पहले बेसन का चीला तैयार करते हैं। इसके लिए एक मिक्सिंग बोल में एक कप बेसन लें, हल्दी डाल दें, नमक स्वाद के अनुसार डाल दें, स्वाद के अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल दें, आधा नींबू का रस डाल दें। अब इसे सॉफ्ट करने के लिए इसमें वन फोर्थ छोटा चम्मच बेकिंग सोडा यानी मीठा सोडा डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और पतला बैटर तैयार कर लें। ये हमारा चीला बनाने के लिए घोल तैयार हो चुका है, तो इसे अभी एक साइड रख दें। इसके मसालों में मैंने लिया है एक से डेढ़ चम्मच काला सरसों। आप चाहें तो इसमें पीला सरसों भी यूज कर सकते हैं। इसका एकदम बारीक पेस्ट इस तरीके से तैयार कर लें। मिक्सी में पीस लें या तो आप इसे सिलबट्टे पर पीस लें। अब एक पैन गरम करें, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएं। इसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालें। अब इसे किसी कपड़े से अच्छी तरह साफ़ कर दें। ऐसा करने से बेसन का चीला बहुत ही अच्छा बनता है। इसके ऊपर इस तरीके से घोल डालें और इसे हल्का सा मोटा अच्छी तरह फैला लें। बहुत ज़्यादा इसे पतला ना फैलाएं। हल्का सा सेक जाने के बाद इसके चारों तरफ ऑयल लगा दें। अब इसे हल्के हाथों से अच्छी तरह रोल कर लें। अब इसके किनारों पर हल्का सा घोल इस तरीके से लगाएं जिससे ये अच्छी तरह चिपक जाएगा। अब किसी चाकू की सहायता से या कटर की सहायता से इसे मन चाहे साइज में आप काट लें। देखिए, इसी तरीके से सारे घोल का तैयार कर लेंगे। अब एक पैन में तीन से चार चम्मच तेल गरम करें। तेल गरम हो जाने के बाद इसमें जीरा, मेथी, हींग और खड़ा लाल मिर्च डाल दें और कुछ सेकंड्स के लिए इसे भून लें। कुछ सेकंड्स बाद इसमें एक प्याज को बारीक काट कर डाल दें और इसे भी हल्का सुनहरा हो जाने तक भून लें। हल्का सुनहरा हो जाने के बाद इसमें एक टमाटर को बारीक काट कर डालें, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल दें। एक से डेढ़ चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें और एक से डेढ़ चम्मच जो सरसों का पेस्ट हमने तैयार किया था उसे डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को दो से तीन मिनट तक भूनना है। इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डाल दें।
एक चम्मच इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें, ये पूरी तरह ऑप्शनल है। अब इसे दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह भून लें। देखिए, दो से तीन मिनट तक इसे मैंने भून लिया है। अब इसमें पानी डाल देते हैं। पानी डालने के लिए जो हमने घोल तैयार किया था बेसन का, उसी बोल में करीब एक से डेढ़ लीटर पानी डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। ऐसा करने से जो ग्रेवी होती है वो बहुत ही अच्छी बनती है और गाढ़ी बनती है। आप चाहें तो इसमें सादा पानी भी डाल सकते हैं। सादा पानी अगर आप डाल रहे हैं तो इसमें एक से डेढ़ चम्मच आप बेसन का घोल ज़रूर डालें। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे कवर करें और 10 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे छोड़ दें। देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, ग्रेवी अच्छी तरह तैयार हो चुका है। अब इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालें। जो हमने बेसन का चीला का रोल तैयार किया था उसे डाल दें। देखिए, ये सब्जी बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे रोटी, चावल या पराठे के साथ गरम-गरम सर्व कर सकते हैं। इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा होता है। तो उम्मीद है आप लोग को रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.